कांग्रेस ने madhyapradesh विधानसभा चुनाव के लिए अपने उम्मीदवारों की पहली लिस्ट में युवाओं पर भरोसा जताया है। कांग्रेस ने कई युवा कैंडिडेट चुनाव मैदान में उतारे हैं। यूथ कांग्रेस के अध्यक्ष विक्रांत भूरिया ने कहा कि लिस्ट में युवाओं के संघर्ष को सम्मान मिला है।
कांग्रेस ने 144 उम्मीदवारों की पहली सूची जारी कर दी। पहली लिस्ट में कांग्रेस ने हर वर्ग को साधने की पूरी कोशिश की है। लिस्ट में सात नाम ऐसे हैं जो यूथ कांग्रेस से संबंध रखते हैं। ऐसे में युवा कांग्रेस के अध्यक्ष विक्रांत भूरिया, जो कि खुद झाबुआ से कांग्रेस के उम्मीदवार हैं, लिस्ट देखकर काफी उत्साहित नजर आ रहे हैं। विक्रांत भूरिया ने कहा कि कांग्रेस की पहली सूची में युवाओं के संघर्ष को सम्मान मिला है। एक तरफ भाजपा कैलाश विजयवर्गीय, नरेंद्र सिंह तोमर जैसे पुराने नेताओं को टिकट देती है, तो वहीं कांग्रेस युवाओं को मौका देती है। कांग्रेस 150 से ज्यादा सीट madhyapradesh विधानसभा चुनाव में जीतेगी और kamalnath प्रदेश के मुख्यमंत्री बनेंगे। वहीं भाजपा विक्रांत भूरिया को परिवारवाद की देन बताकर उन पर ही निशाना साध रही है। आपको बता दें कि जिस विधानसभा सीट झाबुआ से कांग्रेस ने विक्रांत भूरिया को उम्मीदवार बनाया है, उसी सीट से उनके पिता कांतिलाल भूरिया ही मौजूदा विधायक हैं।
madhyapradesh में 144 सीटें की कांग्रेस की घोषणा करी है। इससे जनता और कार्यकर्ता जबरदस्त उत्साहित हैं और जिस तरह से इसमें सभी वर्गों का ध्यान रखा गया है, सभी समुदायों का ध्यान रखा गया है, युवाओं और महिलाओं का ध्यान रखा गया है, निश्चित तौर पर इससे युवाओं में और महिलाओं में बहुत ज्यादा उत्साह है। और जिस तरह से युवाओं को, यूथ कांग्रेस को पहली लिस्ट में सात टिकट दिए गए हैं, इससे यूथ कांग्रेस का जो संघर्ष है उसको जो सम्मान दिया गया है, उसके लिए विशेष तौर पर मैं kamalnath जी की, राहुल जी की और खड़गे जी का बहुत-बहुत धन्यवाद व्यक्त करता हूं। और जो फर्स्ट टाइम वोटर हैं और जो महिलाएं, निश्चित तौर पर इस लिस्ट के आधार पर हमारे साथ आएंगे और जबरदस्त कांग्रेस के पक्ष में मतदान बम्पर मतदान होगा। एक तरफ जहां बीजेपी विजयवर्गीय जी, नरेंद्र सिंह तोमर जी से पुराने लोगों को युवाओं का टिकट काटकर मौका दे रही है, वैसे ही कांग्रेस वहीं दूसरी तरफ युवाओं को मौका दे रही है। इससे एक जबरदस्त संदेश हमारे युवाओं में भी गया है।
आप देख रहे हैं dakhal news.